गूर्णिंग फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल नेवर इस्टिडी टॉपिक्स में दोस्तो हम करवाने जा रहे हैं यूपी के मोस्ट इंपोर्टेंट 1000 कोश्चन जिसका ये दूसरा भाग है मेरे प्यारे दोस्तों आप से निवेदान है कि वीडियो को लाइक कर दिया करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर भी कर दिया करो और चैनल को सस्क्राइब भी कर दिया करो और वे लाइन करन को प्रेस कर दिया करो जिससे आने वाली मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन प्रंत आप तक पहुंचें तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास उत्तर प्रदेस के किसी भी एकजाम यूपी प्लिस, यूपी लेकपाल, यूपी पेट, यूपी टेट आज की गर पयारी कर रहे हैं तो ये प्रशनाप के लिए महत्पूर्ण होंगे उत्तर प्रदेस में सरवाधिक छेत्र फल वाली आम की प्रजाती है राइट एंसर है D, दसहरी नेक्स्ट कोश्चन है, रोजगार की दृष्ट से उत्तर प्रदेस का सबसे बड़ा उद्योग है राइट एंसर है A, हत करगा उद्योग नेक्स्ट कोश्चन है, उत्तर प्रदेस में यूरेनियम उपलब्ध है राइट एंसर है ललितपूर जिले में नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा बांध कौन सा है राइट एंसर है बी राम गंगा नेक्स्ट कोश्चन उत्तर प्रदेश का निमलखित में कौन सा स्थान चित्रकूट में नहीं है राइट एंसर है C, Tappau 1 नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश की जलवायू कैसी है तो राइट एंसर है A, उर्ष्र कट बंद निये मान्सोन नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में नौलेज पार्क के स्थापना जहां की गई है, हुआ जगा है राइट आइशन है D. Greater Noida नेक्स्ट कोश्चन है निम्रकित जनजातियों में से किस की संख्या उत्तर प्रदेश में सरवाधिक है राइट एंसर है B. थारू नेक्स्ट कोश्चन उत्तर प्रदेश के किस सहर में महत्मापुध ने संख्य में स्तरियों की प्रवज्या की अनुमत दी थी राइट एंसर है C. संकिसा नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में जैन एम बौधन धर्मुक दोनों का प्रसिध तीरत स्थान है राइट एंसर है A. कौसाम्बी नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश का नोचंदी मेला कहा पर लगता है उत्तर प्रदेश में सिद्द बरसाना का होलिका उत्सो किस नाम से प्रसिध है राइट एंसर है C. लट मार होली नेक्स्ट कोश्चन है संत वारिस अली साह की दरगा उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है राइट एंसर है बी बारा बंकी नेक्स्ट कोश्चन है कुम्ब के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है राइट एंसर है सी नोचन्दी मेला नेक्स्ट कोश्चन है । प्रसिद्ध कुंभ मेला निम्खित में से किस नगर में नहीं लगता है। राइट एंसर है B. वाराणेसी। नेक्स्ट कोश्चन है । स्वामी हरिदास जैन्ती का प्रतिवर्स उत्तर प्रदेश के किस नगर में आयोजिन किया जाता है। राइट एंसर है A. ब्रंदावन Next question है उत्तर प्रदेश में राम कत्था संगराले कहां परिष्टित है? Right answer है B. अयोध्या Next question है उत्तर प्रदेश की पूर्वी सीमानिमखित में से किसे मिलती है? Right answer है C. बिहार नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश को कितने प्राकृतिक भागों में बांटा जा सकता है राइट एंसर है A, 2 नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश के उत्री भाग को कौन से देश की सीमा इस्वर्ष करती है राइट एंसर है C, नेपाल नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में इस्थित अयुध्या नगर किस नदी के किनारे इस्थित हैं? राइट एंसर है C. सर्यू नदी के किनारे नेक्स्ट कोश्चन उत्तर प्रदेश में तेल सोधक कार खाना किस अस्थान पर हैं? राइट एंसर है A. मतुरा नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चीनी मिट्टी के बरतुनों के लिए प्रिसिद्ध हैं? राइट एंसर है B. खुर्जा endo. q deixarई q question है उत्तर प्रदेश में नागरिक उड्यन प्रिसिछ्ण केंदर कहां परिस्थित है right answer है D इलहाबाद next question है उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलूत पादक जिला काउंसा है right answer है D फरुखाबाद Next question है प्रदेश का काउंट सानगर चूरी द्धो के लिए सबसे प्रसिद्ध है Right answer है A, फिरोजाबाद Next question है उत्तर प्रदेश चल चितरी विभा की स्थापना कब हुई थी Right answer है D, 1975 Next question है उत्तर प्रदेश के सूचना केंदर का मुख्याले किस्नगर में है राइट एंसर है D. लखनो नेक्ष कोच्षन है बिश्व का सबसे बड़ा कुम्भ मेला उत्अप्रदेश के किस सहर में लगता है तो राइट एंसर है E. इलहाबाद नेक्ष कोच्षन है उत्तर प्रदेश के राज्किय संग्राले मुथ्रा की स्थापना कब हुई थी? राइट एंसर है A, 1874 B में नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश के राज्किय संग्राले लखनों की स्थापना कब हुई थी? राइट एंसर है D, 1863 B में नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश के किस अस्थान से घोसिता राम नामक बौध विहार का पता लगा था प्राइट एंसर है C. कौसामबी नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश के किस नगर में भारत का सबसे फाचीन संग्राला इस्तित है उत्तर प्रदेश के किस नगर में दो पुरा तत्तु संगाले श्थित हैं उत्तर प्रदेश में ब्रद्धा उस्था पेंशन योजना का आरम किस वर्ष हुआ था उत्तर प्रदेश में जावाहर रोजगार योजना का पुरारम का पुरारम के बीच में उत्तर प्रदेश ने सिच्छित विरोजगार नवयकों को रोजगार पुरारम करने हैं तो कौन सी योजना चला रखी है राइट एंसर है A. सौ रोजगार योजना उत्तर प्रदेश के उच्छ न्याले की खंड़ पीठ कहा पर है तो राइट एंसर है B. लखनो नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में सबसे उचा बांध कौन सा है तो राइट एंसर है B. राम गंगा नेक्स्ट कोश्चन है मद्ध प्रदेश में सबसे अधिक कपड़ा मिले कहां इस्थित है राइट एंसर है A. इंदौर नेक्स्ट परोचन है उत्तरप्रदेश में वर्सा रितमे और स्थन कितने procent वर्सा होती है तो राज्ट एंसर है 75 से 80 percent नेक्स्ट कौ्शन है भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक प्रदेश कौन सा है राइट एंसर है B उत्तरप्रदेश दोस्तों अगर आपको वीडियो ये पसंद आये तो एक लाइक जरूर करें और चैनल को भी सस्क्राइब करें उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? राइट अंचर है B. गंगा नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लगुद्यूग किस नगर में है? राइट अंचर है A. आगरा में नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश में किसान मित्री योजना की सुरुवात कब हुई थी? राइट अंचर है C. 18.02.2002 नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्व विद्याले कहां पर और कभ इस्थापित किया गया तो राइट अंचर है C. इलाहबाद नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश के प्रथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रकासक कौन थे? Right answer है A. पंडित्मधनमगोहनमालवी Next question है, उत्तरप्रदेश में जयन एम बॉद दोनों का प्रसिद्य तीर तस्थल है Right answer है A. कौसामबी Next question है, उत्तरप्रदेश में समस्पूर पंची बिहार किस जिले में सित है Right answer है D. जाइवरेली नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में निMKIT में से कौन सी जनजादी सरवाधिक जनसंुक्यावाली है राइट है A. ठारू नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रसिष्षण एम अनसंधान केंद्र इस्तित है राइट अंसर है c लखनो में नेक्स्ट गौशन है उत्तर्पदुश का निखित में से कौन सा खिलाडी हौकी से सम्मन्दित है एंसर है d जमनालाल सर्मा नेक्स्ट कौशन है उत्तर्पदेश में संपूरणा नंत कारागार प्रसेषन संस्थान किस संस्थान पर है तो राइट एंसर है C, लखनो नेक्स्ट कोशन है भारत का पहला केंद्रिय कारागार उत्तर प्रदेश में कब और कहां श्थापित किया गया था आइट एंसर है C, आगरा 1846 में नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश में पस पालन विहाग की सापना कब की गई राइट एंसर है C, 1944 में नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में मतस्य पालन का सो बारम कब किया गया तो राइट एंसर है B, 1944 में नेक्स्ट कोश्चन है विस्व का सबसे बड़ा कुम्भ मेला उत्तर प्रदेश के किस सहर में लगता है राइट एंसर है A Ilahabad next question है उत्तरप्रदेश में लोक आयजोक की नेक्टी कब शेक ही गई है तो राइट एंसर है B 14. Hambach 1937 next question है उत्तरप्रदेश में प्रत्थम विष्चु विध्यालें कहां पर और कब श्थापित किया गया तो राइट एंसर है D Ilahabad नेक्स्ट कोशन है निम्रखित में से किस धार्मिक समधाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा बड़ा स्थान है राइट एंसर है B. सिक नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश में भारत कलाग भवन श्थित है राइट एंसर है B. वाराणशी में Next question है, निम्खित में काउन सा उत्तर पर्देश का प्रमपरागत उत्व्योग है? Right answer है C, चीनी Next question है, उत्तर पर्रदेस में computer added designing पर्योजना का केंदर इस्थित है? Right answer है B, लखनोव में Next question है, उत्तर पर्देस के किस जिले में uranium के सीमिद भंडार की खोच की गई है? पत्ताबगर है। नक्स्ट कोशन है महर सिवालमी का अस्रम कहां पर इस्तित है। राइट ए pleaसा Cash है और भार्तिय द्रहन सोड़ा वशलव चलंगा है द्सफ़र condemnוח है today का Yakis कौन से देश की सीमा स्वर्ष करती है तो राइट एंसर है C नेपाल नेक्स्ट कोशन है के नदी उत्तर में किस नदी से आकर मिलती है राइट एंसर है डी यम्ना नेक्स्ट कोशन है बेतवा नदी उत्तर प्रदेश के किस स्थान के निकट यम्ना नदी से मिलती है तो उस्तरम और सोना निंजव्ट में उत्तरप्रदेश के किस नगर में वतता है। तो राय इसरे टी इलाहाबाद है। नेक्स्ट कोश्टर है उत्तर प्रदेश का मिर्जा पूर नगर किस नदी की किनार रिष्ठित है तो राइट एंसर ए गंगा नेक्स्ट कोश्चन है निम्धित में से कौन सा नगर गूमती नदी की नारी इस्तित है राइट एंसर है D. लक नो नेक्स्ट कोश्चन है हिँगवा जील उत्तर प्रदेश के किस नगर मिस्तित है राइट एए C. वाराण सी नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश में क्रिसी भाकी स्थापना कब की गई राइट एंसर है B. एक माई 1920 में नेक्स्ट कोश्चन है सय्यद सालार मेला कहां लगता है तो राइट एंसर है B. बहराईच में नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश में सबसे उचा बांथ काउंट सा है तो राइट एंसर है C, राम गंगा नेक्स्ट कोशन उत्तर प्रदेश में किस नगर में खुसरो बाग इस्थित है तो राइट एंसर है C, इलाहबाद नेक्स्ट कोश्चन है उच्छ नियाले प्रिदेश किस नगर में श्तित है राइट एंसर है B, इलाहाबाद नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रिदेश का उच्छ से 16 साले कहां परिश्तित है राइट एंसर है D, इलाहाबाद नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश का Medical College कहा परिष्थित है तो राइट एंसर है B. लखनौ नेक्स्ट कोशन है निम्ण में कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है तो राइट एंसर है B. डोंगरी नेक्स्ट कोशन है निम्र्खित कृतियों में से कौनसी कृति उत्तर पृषिगों के प्रसिद उपरनास्कार मुन्सी फ्रियम चंदकी नहीं है तो राइड आइजैर है B, चंदगुप्त नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध दुधवा नेशनल पार्क किस जिले में इस्थित है? राइट एंसर है A. लखिंपूर नेक्स्ट कोश्चन है सारनात में किस समराट का प्रसिद्ध इस्तर्म इस्थित है? तो right answer है D. कुमार गुप next question है गोसोमित उलसितास जी की जन्म अस्थली प्रदेश में कहा पर है तो right answer है A. राजापुर next question है भीतर गाउं का प्रसिद मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में इस्तित है right answer है B. कानपुर next question है निम्खित में कौन सी अभीतर प्रदेश से संबंदित है तो right answer है ये सभी next question है उत्तर प्रदेश के निम्खित में से किस कालाकार को फिल्मों में सबसे अधिक प्रसिद्धी मिली तो right answer है B. अमिताप बच्चन नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश के किस छेतर में थारू जन जाती निवास करती है राइट एंसर है बी तराई नेक्स्ट कोश्चन है उत्तर प्रदेश की कौन सी जन जाती द्वारा ग्राम देवी की पूजा की जाती है राइट एंसर है B. बुक्सा जन जाती नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश के ब्रज छेतर का प्रसिद लोगीत कौन सा है तो राइट एंसर है D. रसिया नेक्स्ट कोशन है गुप्त गोदावरी नामक दरसनिय स्थल प्रदेश में कहां पर है राइट एंसर है A. चेतर कूट नेक्स्ट कोशन है वेडी माधो मंदिर प्रदेश के किस जिले में है राइट एंसर है C. इलाहाबाद नेक्स्ट कोशन है गोले स्वर का प्रसिद मंदिर प्रदेश के किस जिले में इस्थित है राइट एंसर है C. जालोन नेक्स्ट कोशन है विश्व प्रसिद्ध स्री राम मंदिर प्रदेश के किस इस्थान पर इस्थित है राइट एंसर है डी आयोध्या नेक्स्ट कोशन है लाडली का मंदिर प्रदेश के किस जिले में है तो राइट एंसर है सी माथुरा नेक्स्ट कोश्चन है सर्प देवनाग वसुका प्राचीन मंदिर प्रदेश के किस जिले में इस्तित है तो राइट एंसर है C, इलाहाबाद नेक्स्ट कोश्चन है बटिस्वरनाथ मंदिर प्रदेश के किस जिले में इस्तित है तो राइट एंसर है D, आगरा दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो एक लाइक जुरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें